दोस्तों, इस समय दुनिया में केवल तीन ही ऐसे हथियार हैं जिनको रोका नहीं जा सकता है, जिसमें से पहले हथियार का नाम स्टेल्थ फाइटर जेट है, दूसरे हथियार का नाम हाइपरसोनिक मिसाइल है और तीसरे हथियार का नाम लेजर हथियार है। और आज हम भारत के लेजर हथियार को लेकर ही बात करने वाले हैं, जिसको भारत ने बनाकर पूरी तरीके से भी तैयार कर लिया है। और इस हथियार को देखकर इस समय चाइना के माथे पर पसीना आ चुका है और अमेरिका इस सोच में पड़ चुका है कि भारत इतनी ज्यादा तेजी से इस हथियार को कैसे डेवलप कर सकता है। तो जैसा कि आप सभी जानते ही हो कि इस समय दुनिया भर के देश लगातार इस कोशिश में लगे हुए हैं कि जल्द से जल्द अपनी तीनों ही सेनाओं को लेजर हथियार बनाकर दिए जाएं। इस रेस में इस समय अमेरिका, चाइना और भारत सबसे आगे चल रहे हैं और इस समय भारत, चाइना और अमेरिका अपनी सेनाओं के लिए लेजर हथियारों को बनाकर तैयार कर चुके हैं। लेकिन इन तीनों ही देशों के लेजर हथियारों में सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि ये केवल 5 से 10 किलोमीटर की रेंज में ही अपने टारगेट को शत प्रतिशत एक्यूरेसी के साथ हिट करने का दम रखते हैं। लेकिन जैसे ही भारत, अमेरिका और चाइना की तरफ से अपने लेजर हथियारों की रेंज को बढ़ाने की कोशिश की जाती है, उसी समय ही इन लेजर हथियारों की एक्यूरेसी और इफेक्टिवनेस तुरंत ही कम हो जाती है। इसी बात को देखते हुए ही अमेरिका, चाइना और इंडिया लगातार इस कोशिश में लगे हुए हैं कि जल्द से जल्द ऐसे लेजर हथियारों को बनाकर तैयार किया जाए जो काफी ज्यादा लंबी दूरी तक टारगेट को 100% एक्यूरेसी के साथ हिट कर पाएं। लेकिन अभी तक इस तरीके के हथियारों को बनाने में अमेरिका और चाइना को सफलता नहीं मिल पाई है। लेकिन आज भारत को एक बड़ी सफलता मिल चुकी है, क्योंकि आज भारत ने एक लॉन्ग रेंज के लेजर हथियार को बनाकर तैयार कर लिया है। हमारा ये लेजर हथियार 30 किलोवाट का लेजर हथियार होगा, जो काफी आसानी से 20 से 30 किलोमीटर की रेंज में टारगेट को हिट करने का दम रखेगा। इस लेजर हथियार की सबसे खास बात यह होने वाली है कि इस लेजर हथियार की मदद से हम काफी आसानी से 20 से 30 किलोमीटर की रेंज में दुश्मन देश के हेलीकॉप्टर, ड्रोन को काफी आसानी से मारकर गिरा सकते हैं। और इस लेजर हथियार की सबसे खास बात यह है कि ये लेजर हथियार 30 किलोमीटर की रेंज में भी शत प्रतिशत एक्यूरेसी के साथ टारगेट को हिट करता है। और भविष्य में भारत का ये लेजर हथियार भारत के बहुत से पैसे भी बचाने वाला है, क्योंकि इस समय अगर हमको दुश्मन देश के किसी भी ड्रोन या फिर हेलीकॉप्टर को मारकर गिराना होता है तो उस समय हमको 10 से 12 करोड़ रुपए की इंटरसेप्टर मिसाइल को फायर करना होता है। लेकिन लेजर हथियार के साथ ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। लेजर हथियार की मदद से हम केवल 900 से 1000 रुपए की कीमत में ही दुश्मन देश के कई सौ करोड़ के हेलीकॉप्टर को मारकर गिरा सकेंगे। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारी सेनाओं के पास इस तरीके के लेजर हथियार कितनी संख्या में होने चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good.